आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेड सॉस पास्ता, जिसे बनाना काफ़ी आसान है और खाने में ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इस पास्ता को बनाने के लिए आज मैं यहाँ पे अगारो का enamel cast iron sauce pan use कर रही हूँ, जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इसका कलर भी बहुत ही ज़्यादा प्यारा है। और इसकी जो कैपेसिटी है ना वन पॉइंट नाइन लीटर है। इसमें खाना काफ़ी लंबे समय तक गर्म रहता है और आप इसे गैस और इंडक्शन दोनों पर यूज़ कर सकते हैं। और तो और आप इसमें दूध उबाल सकते हैं, चाय बना सकते हैं या फिर सूप भी बना सकते हैं। तो आज मैं यहाँ पे पास्ता बनाने वाली हूँ। तो हमें इसमें पानी और टेस्ट के हिसाब से नमक डालकर उबलने के लिए छोड़ देना है। और अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ डिसानो ब्रांड का पैने पास्ता, जो कि हंड्रेड परसेंट गेहूँ का आटा और सूजी से बना है। इसमें मैदा वगैरह का यूज़ नहीं किया गया, जो कि हमारे सेहत के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो आप लोग इस पास्ता को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि मार्केट में जो पास्ता मिल रहा है उससे ये पास्ता काफ़ी अच्छा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे पानी में डाल देंगे। जब पानी में उबाल आ जाएगा तो हम इसे ना अच्छी तरीके से उबाल लेंगे। और उबालने के बाद हम क्या करेंगे, चेक करेंगे कि पास्ता मतलब अच्छी तरीके से पका है या नहीं। आप देख सकते हैं कि पास्ता बहुत ही अच्छी तरीके से पक गया है। तो हम इस पास्ता को ठंडे पानी से धोकर अलग रख देंगे। और अब हम क्या करेंगे, सेम पैन में पानी डाल देंगे और इसमें हम टमाटर डालेंगे। मैंने यहाँ पे तीन टमाटर डाला है, जो कि थोड़े से बड़े साइज़ के हैं, और तीन लाल मिर्च डाला है। और अब हम इसे ढककर चार से पाँच मिनट तक उबाल आने देंगे इसमें। और चार से पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं कि टमाटर बहुत ही अच्छी तरीके से उबल गया है। तो अब हम इसे इस पैन से अलग कर लेंगे और हम क्या करेंगे, टमाटर के ऊपर जो भी छिलके हैं ना उसे हटा देंगे और टमाटर को ना एकदम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। और अभी ना ये काफ़ी ज़्यादा गर्म है, तो हम इसे संभाल कर कट करेंगे क्योंकि हमारा हाथ भी पक सकता है। और अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे और ग्राइंड करने के बाद हम इसे अलग रखेंगे। अब हम सॉस पैन में डालेंगे तेल थ्री टेबल स्पून के करीब, one by half table spoon के करीब बारीक कटा हुआ लहसुन और वन बाई थर्ड कप के करीब बारीक कटा हुआ प्याज डालकर इन सभी चीज़ों को सौटे कर लेंगे। और सौटे करने के बाद हमने जो टमाटर का पेस्ट बना के रखा था वो डाल देंगे। टेस्ट के हिसाब से नमक, one by half table spoon के करीब काली मिर्च powder, one by half table spoon के करीब मिक्स्ड हर्ब्स और one by half table spoon के करीब चिली फ्लेक्स डालकर इन सभी चीज़ों को तीन से चार मिनट तक सौटे कर लेंगे। और तीन से चार मिनट बाद हम इसमें ऐड करेंगे tomato ketchup one by third cup के करीब। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें मिर्ची का यूज़ कम करें और थोड़ा सा टोमेटो केचप का क्वांटिटी बढ़ा दें। और अब हम इसे मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट तक और सौटे कर लेंगे।
और सौटे करने के बाद मतलब तीन मिनट बाद हमने जो पास्ता को उबाल के रखा था ना वो डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद अब हमारा टेस्टी सा पास्ता बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे और ऊपर से थोड़ा सा ना ग्रेट करके चीज़ डाल देंगे, इसे और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो अब हमारा पास्ता तो तैयार हो गया है। और एक बात, अगर आपको इस सॉस पैन और पास्ता का लिंक चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रही हूँ, आप वहाँ से देख लीजिएगा। तो चलिए बाय।